अब ऐसा समय आ गया है कि किसी से दोस्ती करने में भी डर लगता है, किसी से रिस्ता जोडने में डर लगता है लोगों के चेहरे सामने आते हैं अलग अलगतर है कि हमेशा और हम हैरान हो जाते हैं उनको देख करके हमको लगता है कि जब हम इनसे जुड़े थे तो हमने ऐसा कुछ तो नहीं महसूस किया था जैसा हमको आज दिख रहा है इसके लिए हमको हमेशा अपने जीवन में इस तरीके को अपनाना चाहिए कि हमको लोगों की अच्छी तरह से पहचान हो सके तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि जब आप का अच्छा टाइच चल रहा है काफी मजबूत हो आप पैसे से, रुपैसे, हर चीज़ से आप मजबूत हो लेकिन जो आपका दिखावा होना चाहिए वो कमजोर किस्म का होना चाहिए ताकि जो आपके आसपास लोग हैं चाहे वो आपके रिस्तेदार हो चाहे वो आपके दोस्त हो या आपके जानने वाले हो कोई भी हो उनके जहरे उस समय पर आपको सही ढंक से दिखेंगे क्योंकि उनकी नजर में तो आप कमजोर वो काफी मजबूत हैं आपकी जगए आपके ये लिए तो उस टाइम पर जो उनका बिहेवियर होता है वो आपको हमेशा याद रहेगा और जब आप कमजोर हो किसी भी तरह से आपके उपर कोई ऐसी परिसानी आ गई या स्वास्त की हो गई कुछ भी दिक्कत आ गई उस टाइम पर आपको मजबूत दिखना है मजबूत हो करके सब के सामने खड़े रहना है लोग हैरान हो जाएं अगर उनकुछ जानते हैं तो भी हैरान हो जाएं और नहीं जानते हैं तो भी हैरान हो जाएं तब आपको सबसे ज़्यादा मजबूत दिखना है और जब आप दिखते हो तो आप कही न कही हो भी जाते हो ऐसी बात नहीं है जब हम किसी चीज को प्रेजेंट करते हैं तो हम वैसे हो जाते हैं तो ये चीज होनी चाहिए कि जब आपके पास सब कुछ है, सब कुछ, वहाँ पर आप थोड़ा कम बन के देखिए, कि लोग आपको कैसे जज़ करते हैं, और जब आपके पास कुछ नहों, तब तो बिल्कुल भी कम दिखने की जरूत नहीं है, वहाँ पर वजूती के साथ ड दूसरों का दिखता है, और दूसरी स्थिती में, लोग आपका चहरा और आपका होसला देखते हैं, किसी ने क्या खूक कहा है, कि जिन्दगी तम मुझे बड़ी मुस्किल लगी, जब मैंने जाना, कि जिस बात पर रोना आ रहा है, उस बात पर हमेशा दूसरों के सामने इसलिए हमेशा मुस्कुराते रहे, किसी को पता नहीं लगना चाहिए, कि आप इस समय कम जोर है, तो आज का वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक करिएगा, चैनल पढ़ना है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिजिएगा, और बेल आइकान प्रस करिएगा, ताकि वीडियो के नए नोटिफिकेशन आपको मिले, आप मिलेंगे नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, बाबाई